नमस्कार, आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी लोग जान चुके होंगे कि पोषण ट्रैकर ऐप में बहुत सारे नए अपडेट्स आए हैं, उन सभी के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दिया है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ जो बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन है, जिसमें कि नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करेंगे, जो नया अपडेट आया है अब इसमें किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन होगा, तो उसी के बारे में आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं। तो जैसा कि आप हमारे स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि हमने यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन दिख रहा है, इस पर हम क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे बहुत सारे मॉड्यूल आपको दिखेंगे, जिसमें आप नए लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो उसमें किस प्रकार से करेंगे, तो आपको पूरी जानकारी दी जाएगी इस वीडियो में। तो आप सभी लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। और मैं आपसे एक और बात बोलना चाहूँगा, जैसे कि जो भी आंगनबाड़ी सेविका हैं उनका अगर अटेंडेंस छूट गया है, किसी कारणवश वो अपना अटेंडेंस नहीं बना पाई हैं, तो वो अपना अटेंडेंस बैक डेट वाला कैसे बनाएंगी, तो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं और किस प्रकार से हाजिरी है उसको बनाना है, वहां से आप लोग देख के ईज़िली समझ सकते हैं। और इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे मैं चाहूँगा कि आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, और जो लोग भी हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए, क्योंकि मैं यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड जो भी नए नए अपडेट आते हैं उसका वीडियो यहाँ पे टाइम टू टाइम लेके आते रहता हूँ। तो जैसा कि आज हम स्तनपान कराने वाली माता का रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं, तो स्तनपान कराने वाली माता के रजिस्ट्रेशन करने के साथ साथ हमको जीरो से सिक्स मंथ वाले बच्चे का भी रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी होता है। तो देखिए दोनों वेरिफिकेशन किस प्रकार से होगा, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए, आपको क्लियर जानकारी दी जाएगी जिससे कि आपको समझ में आए। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का ये वीडियो। तो एक लाभार्थी का नया रजिस्ट्रेशन करके दिखा रहा हूँ कि नया रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से होगा। तो जैसे कि यहाँ पे जो स्तनपान कराने वाली माताएं हैं उस मॉड्यूल को हम लोग ओपन करेंगे और उसमें एक लाभार्थी को जोड़ के दिखाएंगे कि किस प्रकार से आपको जोड़ना है। जैसे कि जो नया वाला अपडेट आया है उसमें आपको आधार वेरिफिकेशन और ओटीपी वेरिफिकेशन करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए नए लाभार्थी को जोड़ने के लिए यहाँ पे लाभार्थी जोड़े पे क्लिक कर देना है।
लाभार्थी जोड़े पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे पूछेगा लाभार्थी का नाम, तो लाभार्थी का नाम डाल देना है, पति का नाम डाल देना है, फिर आधार संख्या डालना है। उसके बाद अगर स्वास्थ्य आईडी है तो डालिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। फिर यहाँ पे जन्म की तारीख आपसे पूछेगा कि इनका जन्म किस तारीख को हुआ था। उसके बाद आप लोग चाहें तो जन्म की तारीख ना डालकर सिर्फ जन्म का साल डाल देंगे तो उससे भी आपका काम बन जाएगा। देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ पे जो है मोबाइल नंबर एकदम सही से डालना डालना होगा, जिस पे कि ओटीपी जाएगा। उसी ओटीपी के साथ आपको नए लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। देखिए इसमें आप लोगों को बहुत ही सावधानी से अब रजिस्ट्रेशन करना है। जैसे कि जो भी आधार है और जो भी लाभार्थी का नाम है वो सेम टू सेम आधार पे जिस प्रकार से है उसी प्रकार से आपको इसमें एंट्री करना है। तो इस बात का आप लोग ध्यान ज़रूर रखिएगा। तो मैंने यहाँ पे लाभार्थी का नाम, पति का नाम, आधार संख्या, जन्म की तारीख और जो मोबाइल नंबर है वो उसको सही सही डाल दिया है। बच्चा मेल है या फीमेल है उसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो सबमिट वाला ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो चलिए सबमिट के ऑप्शन पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो जिस भी लाभार्थी का आपने मोबाइल नंबर डाला है, जिस लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, तो उसके नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा, जो कि ओटीपी पाँच मिनट के लिए वैलिड रहेगा। पाँच मिनट के पहले आप उस ओटीपी को डाल के वेरीफाई कर लीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे लाभार्थी के मोबाइल से ओटीपी निकाल के दर्ज कर लिया है। फिर उसके बाद यहाँ पे जो वेरीफाई वाला ऑप्शन दिखा रहा है सिंपली इसी पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इसको वेरीफाई करते हैं। जैसे ही वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पे देखिए mobile verification complete, record create successfully, यानी कि मोबाइल नंबर के साथ साथ जो भी इसका वेरिफिकेशन है वो साथ साथ होके आ जाएगा। यहाँ पे देख पा रहे होंगे मैंने इस लाभार्थी का नाम यहाँ पे डाला हुआ था जो कि वेरीफाई करके आ चुका है। तो आपको भी सिंपली इसी प्रकार से उस लाभार्थी का वेरिफिकेशन करने के बाद आपको लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करना है। तो आप अभी इस वीडियो में बने रहिए, क्योंकि अभी इस वीडियो में काफ़ी कुछ आपको बताना है। जैसे कि स्तनपान कराने वाली माता का हमने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया है, तो जाहिर सी बात है कि जो जीरो से सिक्स मंथ के बच्चे हैं उनका भी रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो उनका भी जब तक रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे, जो जो बच्चे का जन्म हुआ है तब तक ये रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं होगा। तो चलिए हम जीरो से सिक्स मंथ वाले बच्चे की कैटेगरी ओपन करके जिस बच्चे का जन्म हुआ है उसकी सारी डिटेल्स भर के आपको यहाँ पे सबमिट करके दिखाते हैं। तो देखिए लाभार्थी का नाम जो दिया गया है उसमें बच्चे का नाम डालना है, आधार संख्या नहीं है क्योंकि अभी तो बच्चे का जन्म हुआ है तो आधार संख्या नहीं डालेंगे। जब बच्चे का आधार संख्या बन जाएगा तो उसको भी यहाँ पे वेरीफाई करना होगा।
उसके बाद यहाँ पे जन्म की तारीख, फिर बच्चा मेल है या फीमेल, बच्चे का पिता का नाम, माता का नाम, और देखिए यहाँ पे जो मोबाइल नंबर डालेंगे, जो मोबाइल नंबर हमने वहाँ पे सत्यापित किया है ओटीपी वेरिफिकेशन करके, वही मोबाइल नंबर हमको इसमें भी डालना होगा। उसके बाद बच्चे का जन्म के समय वजन और उसकी ऊंचाई डालना है। तो यहाँ पे बच्चे का पूरा डिटेल्स डालने के बाद हमको एक बार चेक कर लेना है कि जो भी हमने डिटेल्स डाला है वो सही है। जैसे कि यहाँ पे जो आप देख पा रहे होंगे कि जो बच्चे का ऊंचाई है यहाँ पे तीस पॉइंट अड़तालीस से बहत्तर पॉइंट टू सेंटीमीटर के बीच होना चाहिए। तो इस प्रकार से आपको आ, सेंटीमीटर में बच्चे का हाइट डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे जो सबमिट का ऑप्शन है, सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे कि हम सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, उसके बाद फिर से उस नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा जिस नंबर को हमने वहाँ पे ऐड किया है। तो, तो यहाँ पे हमने आ, उस लाभार्थी के मोबाइल से ओटीपी निकाल के यहाँ पे ओटीपी दर्ज कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे कि आपको मैं बता दूँ कि दो वेरिफिकेशन करने के बाद ही जो स्तनपान कराने वाली माता का रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो पाएगा। तो चलिए वेरीफाई वाले पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करते ही देखिए mobile verification completed, record created successfully, यानी कि मोबाइल वेरिफिकेशन भी साथ साथ कंप्लीट हो जा रहा है। तो देखिए अभी यहाँ पे जो वेरिफिकेशन दिखा रहा है वो वेरीफाइड हो चुका है और जो आधार है वो अनवेरीफाइड है। तो इसके लिए जब आधार आप लोग डालेंगे तो उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई कर दीजिएगा। तो उम्मीद है कि मैंने आपको नया बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करना है इसके बारे में आपको अच्छे से समझा दिया है। वीडियो आप सभी को कैसा लगा, वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।